ब्रह्मन अब मैं तुम्हें वासुदेव आदी की प्रतिमाओं के लक्षन बताता हूं सुनो मंदिर के उत्तर भाग में शिला को पुरवा भी मूख थवा उत्तरा भी मूख रखकर उसके पूजा करें और उसे बली अर्पित करके कारीगर शिला के बीच में सूत लगाकर उसका नौ भाग करें नवे भाग को भी बारा भागों में विभाजित करने पर एक एक भाग अपने अंगुल से एक एक अंगुल का होता है, दो अंगुल का एक गोलक होता है, जिसे कालनेत्र भी कहते हैं, उक्त नौ भागों में से एक भाग के तीन हिस्से करके उसमें पार्षनी भाग की कलपना क एक भाग घुटने के लिए तथा एक भाग कंट के लिए निश्चित रखें। उर्वों में भी दो सूत का उपयोग करें। लिंग में दूसरे दो सूत तथा कटी में भी कमरबंद करधन बनाने के लिए दूसरे दो सूतों का योग करें। यही छह सूत्र दिलावें। फिर मध्य सूत्र को त्याग दें और केवल सूत्र को ही निवेदित करें। ललाट नासी का और मुख का विस्तार चार अंगुल का होना चाहिए। गला और कान का भी चार चार अंगुल का विस्तार होना चाहिए। दोनों और की हनु तोड़ी दो दो अंगुल चवडी हो और चिबुक तोड़ी के बीच का भाग दो अंगुल का हो। पूरा विस्तार छे अंगुल का होना चाहिए, इसी प्रकार ललाड भी विस्तार में आठ अंगुल का बताया गया है, दोनों और से शंक, दो दो अंगुल के बनाय जाएं और उन पर बाल भी हो, कान और नेत्र के बीच में चार अंगुल का अंतर रहना चाहिए, दो दो एवं प्रथू बनावे भवों के समान सुत्र के मापका कान का सुरोत कहा गया है। पूरे नेत्र का विस्तार दो अंगुल का हो और द्रोणी आधे अंगुल की, उतना ही प्रमान भवों की रेखा का हो, दोनों ओर की भवों में बराबर रहनी चाहिए, भवों का मद्ध दो अंगुल का और विस्तार चार अंगुल का होना चाहिए, भगवान केशव आधी की मुर्तियों के मस्तक का घेरा 26 अंगुल का हो अत्वा 32 अंगुल का, नीचे ग्रिवा, गला, पांच नेत्र, अर्थात 10 अंगुल का हो, और इसके तीन गुना अर्थात 30 अंगुल, उसका वेश्टन 4 और का घेरा हो, नीचे से उपर की और का ग्रवा विस्तार 8 अंगुल का हो, ग्रवा और छाती के बीच का अंतर दो बाहें और 16 अंगुल की दो प्रबाहुएं हो बाहु और प्रबाहु मिलकर पूरी बाह समझी जाती है बाहुओं की चवडाई 6 अंगुल की हो प्रबाहुओं की भी इनके समान ही होनी चाहिए बाहुदंड का चारों और का घेरा कुछ उपर से लेकर 9 कला अत्वा 17 अंग जाता है ब्रम्हा जी प्रबाहु के मध्ध में उसका विस्तार 16 अंगुल का हो हाथ के अगरभाग का विस्तार 12 अंगुल हो और उसके बीच करतल का विस्तार 6 अंगुल कहा गया है हाथ की चोडाई 7 अंगुल की करें तरजणी तथा अनामिका की लंबाई उससे आधा अंगुल कम अर्थात चार अंगुल की करें, कनिष्टका और अंगुठे की लंबाई चार अंगुल की करें, अंगुठे में दो पोरू बनावे और बाकी सभी अंगुलियों में तीन तीन पोरू रखें, सभी अंगुलियों के एक एक पोरू के आधे भाग के बराबर प्रत् पेट की उतनी ही रखें एक अंगुल के छेद वाली नाभी हो नाभी से लिंग के बीच का अंतर एक वित्ता होना चाहिए नाभी मध्यांग उधर का घेरा 42 अंगुल का हो दोनों इस्तनों के बीच का अंतर एक वित्ता होना चाहिए इस्तनों का अगरभाग चुचुक यव के बराबर बनावें दोनों इस्तनों का घेरा दो पदों के बराबर हो छाती का घेरा 64 अंगूल का बनावें उसके नीचे और चारों उर का घेरा वेश्टन कहा गया है इसी प्रकार कमर का घेरा 54 अंगूल का होना चाहिए उर्वों के मूल का विस्तार 12-12 अंगूल का हो इसके उपर मद्धभाग का विस्तार अधिकर रखना चाहिए मद्धभाग से नीचे के अंगों का विस्तार क्रमशह कम होना चाहिए गुटनों का विस्तार 8 अंगुल का करें और उसके नीचे जंगा का घेरा 3 गुना अर्थात 24 अंगुल का हो जंगा के मध्य का विस्तार 7 अंगुल का होना चाहिए और उसका घेरा 3 गुना अर्थात 21 अंगुल का हो जंगा के अगर भाग का विस्तार पांच अंगूल और उसका घेरा तीन गुना पंदरह अंगूल का हो चरण एक एक वित्ते लंबे होने चाहिए विस्तार से उठेवे पैर अर्थात पैरों की उंचाई चार अंगूल की हो गुल्फ घुट्टी से पहले का हिस्सा भी चार अंगूल का ही हो दोनों पैरों की चवड़ाई 6 अंगूल की गुहा भाग 3 अंगूल का और उसका पंजा 5 अंगूल का होना चाहिए पैरों में प्रदेशनी अर्थात अंगूठा चवड़ा होना उचित है शेस अंगुलियों के मध्ध भाग का विस्तार क्रमशह पहली अंगुली के आठवे आठवे भाग के बराबर कम होना चाहिए अंगुठे के उचाई साथ अंगुल बताई गई है इसी प्रकार अंगुठे के नख का प्रमान और अंगुलियों से दूना रखना चाहिए लंबा करें उसके उपर का भाग चार अंगुल रखें अंड कोशों का पूरा घीरा छह चह अंगुल का होना चाहिए इसके सिवा भगवान की प्रतिमा सब प्रकार के भूशनों से भूशित करनी चाहिए ये लक्षन उपदेश्य मात्र संग्षेप से बताया गया है इसे प् पद्मधारन करावें बाएं हाथों में से उपर वाले हाथ में शंक और नीचे वाले हाथ में गदा बनावें ये वासुदेव श्री कृष्ण का चिन्न है अता उन्हें की प्रतिमा में रहना चाहिए भगवान के निकट हाथ में कमल लिये वे लक्षमी तथा बीना धारन क पुष्टी देवी की भी प्रतिमा बनावें इनके उचाई भगवत विग्रह के उरूं के वराबर होनी चाहिए इनके अलावा प्रभा मंडल में स्थित मालाधर और विद्याधर का विग्रह बनावें प्रभा हस्ती आधी से भूशित होती है भगवान के चर्णों के यू कहते हैं ब्रह्मवन अब मैं पिंडियों का लक्षन बता रहा हूं पिंडिका लंबाई में प्रतिमा के समान ही होती है परंतु उसकी उंचाई प्रतिमा से आधी होती है पिंडिका को 64 कुटो पदों या कोष्टकों से युक्त करके नीचे की दो पंगी छोड़ दें और उसके उपर का जो कोष्ट है उसे चारो ओर दोनों पार्षवों में भीतर की ओर से मिटा दें इसी तरह उपर की दो पंग्तियों को त्याग कर उसके नीचे का जो एक कोष्ट या एक पंग्ती है उसे भीतर की ओर से यत्न पूर्वक मिटा दें दोनों पार्षवों में समान रूप से ये क्रिया करें दोनों पार्षवों के मध्धगत जो दो चौक हैं उनका भी मार्जन कर दें तदनंतर उसे चार भागों में बांट कर विद्वान पुरुष उपर की दो पंकियों को मेखला माने मेखला भाग की जो मात्रा है उसके आधे मान के अनुसार उसमें खात खुदावें फिर दोनों पार्षव भागों में समान रूप से एक एक भाग को त्याग कर बाहर की ओर का एक पद नाली बनाने के लिए दें विद्वान पुरुष उसमें नाली बनवाएं पिर तीन भाग में जो एक भाग है उसके आगे जल निकालने का मार्ग रहे नाना प्रकार के वेद से ये शुभ पिंडी का भद्रा कही गई है लक्षमी देवी की प्रतिमा ताल हथिली के माप से आठ ताल की बनाई जानी चाहिए अन्य देवियों की प्रतिमा भी ऐसी ही हो दोनों भवों को नासिका की अपेक्षा एक एक जो अधिक बनावें और नासिका को उसकी अपेक्षा एक जो कम मुख की गुलाई नेत्र गोलक से बड़ी होनी चाहिए ये उंचा और तेढ़ा मेढ़ा ना हो आँखे बड़ी बड़ी बनानी चाहिए उनका माप सवा तीन जो के बराबर हो नेत्रों की चवड़ाई उनकी लंबाई की अपेक्षा आधि करें मुख के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक की जितनी लंबाई है उसके बराबर के सूत से नाप कर करन पाश कान का पूरा घेरा बनावें उसकी लंबाई उक्त सूत से कुछ अधिक ही रखें दोनों कंधों को कुछ जुका हुआ और एक कला रहित बनावें गृवा की लंब पैर, पीट, नितम्ब और कटी भाग इन सब की यथा योग्य कल्पना करें। हाथ की अंगुलियां बड़ी हूँ, वे परस पर अवरुद्ध न हूँ, बड़ी अंगुली की अपेक्षा छोटी अंगलियां सातवे अंश से रही थो, जंगा, उरू और काटे। इसकी लंबाई क्रमशह एक-एक नेत्र कम हो, शरीर के मद्ध भाग के आसपास का अंग गोल हो, दोनों कूच घने, परस पर सटे हुए और पिन उभडे हुए हो, इस्तनों का माप हथेली के बराबर हो, कटी उनकी अपेक्षा देड कला अधिक बड़ी हो, शेस चिन पुरु लक्ष्मी जी के दाहिने हाथ में कमल और बाएं हाथ में बिलवफल हो, उनके पार्शो भाग में हाथ में चवर लिए दो सुन्दरी इस्त्रियां खड़ी हो, सामने बड़ी नाकवाले गरूर की स्थापना करें, शाल ग्राम मूर्ति आदि का वर्णन करता हूँ, श्वेत हो, उसकी वासुदेव संग्या है, जिस उत्तम शिला का रंग लाल हो और जिसमें दो चकर के चिन सनलगन हो, उसे भगवान संकर्शन का श्री विग्रह जानना चाहिए, जिसमें चकर का सुक्ष्म चिन हो, अनेक शिद्र हो, नील वर्ण हो और आकरिती बड़ी दि श्री अंग है, जिसकी कांती काली, ना भी उन्नत और जिसमें बड़े बड़े शिद्र हो, उसे नारायन का स्वरूप समझना चाहिए, जिसमें कमल और चकर का चिन हो, प्रिष्ट भाग में शिद्र हो, और जो बड़े बिंदु से युक्त हो, वो शालग्राम प्रसिद्ध है, जिसमें चक्र का स्थूल चिन्न हो, जिसकी कांती शाम हो, और मध्य में गदा जैसी रिखा हो, उस शालग्राम की विष्णु संग्या है, नस्रिंग विग्रह में चक्र का स्थूल चिन्न होता है, उसकी कांती कपिल वर्न की होती है, और उसमें पांच बि इंद्र नील मनी के समान नीली होती है वो तीन इस्थुल रेखाउं से चिन्हित एवं शुब होता है जिसका प्रिष्ट भाग मुचा हो जो गोलाकार आवरत चिन्ह से युक्त एवं शाम हो उस शाली ग्राम की कूर्म कच्छप संग्या है जो अंकुष किसी रेखा से सुशो शुबित नीलवर्ण एवं बिंदु युक्त हो उस शाली ग्राम शीला को है ग्रिव कहते हैं जिसमें एक चक्र और कमल का चिन्ह हो जो मनी के समान प्रकाशमान तथा उच्छाकार रेखा से शुबित हो उस शाली ग्राम को बैकुंठ समझना चाहिए जिसकी आकृती षंदू शोभापाते हों जो कांच के समान श्वेत तथा भरापुरा हो वो शाली ग्राम मशीला मत्सा रवतार्दारी भगवान की मृति मानि जाती है जितमे मन्माला का चिन्ह और पांच रेखाएं हो उस गोलाकार शाली ग्राम मशीना को श्रिद्धर कहते हैं गोलाकार अत्यन्त छोटी नेली एवं बिंदो युक शालग्रा मशीला की वामन संग्या है जसके कान्ती शाम हो दक्षिन भाग में हार की रेखा और माय भाग में बिंदो का चिन्द हो उस शालगरामशीला को त्रिविक्रम कहते हैं जिसमें सर्प के शरीर का चिन्न हो अनेक प्रकार की आभाएं दिखती हो तथा जो अनेक मुर्तियों से मंडित हो वो शालगरामशीला अनन्त शेसनाग कही गई है जो स्थुल हो जिसके मध्ध भाग में चक्र का चिन्न हो तथा अधो भाग में सुख्ष्म बिंदु शोभा पा रहा हो उस शालगराम की दामोदर संग्या है एक चक्र वाले शालगरामशीला को सुदर्शन कहते हैं पांच चक्र वाले को वासुदेव, छे चक्र वाले को प्रदुम्न तथा साथ चक्र वाले को संकर्शन कहते हैं आठ चक्र वाले शालगराम की पुर्शोत्तम संग्या है नौ चक्र वाले को नव्यू कहते हैं 10 चक्रों से युक्त शिला की दशावतार संग्या है, 11 चक्रों से युक्त होने पर उसे अनिरुध, 12 चक्रों से चिन्हित होने पर 12 आत्मा तथा इससे अधिक चक्रों से युक्त होने पर उसे अनन्त कहते हैं। मत्स आदी पांच विग्रोहों की पूजा काम्या अत्वा उभ्यात्मिता हो सकती है पुर्वोक्त चक्रादी से सुशोभित वराह, नर्सिंग और वामन इन तीनों की पूजा मुक्ति के लिए करनी चाहिए अब शालगराम पूजन के विशय में सुनो जो तीन प्रकार की होती है इनमें निश्कला पूजा उत्तम, सकरला पूजा कनिस्ट और मुर्ती पूजा को मध्यम माना गया है चौकोर मंडल में स्थित कमल पर पूजा की वीधि इस प्रकार है हिर्दय में प्रणों का न्यास करते हुए शडंग न्यास करें फिर करन्य न्यास और व्यापक न्यास करके तीन मुद्राओं का प्रदर्शन करें तक पस्षात चक्र के बाहिय भाग में पूर्व दिशा की ओर गुरुदेव का पूजन करें पस्षिम दिशा में गणका वायय युकोण में धाता का एवं न्रमित्य कोण में विधाता का पूजन करें दक्षिन और उत्तर दिशा में क्रमशा करता और हरता की पूजा करें इसी प्रकार इशान कोण में विश्वक उसेन और अगनी कोण में शेतरपाल की पूजा करें पिर पुर्वादी दिशाओं में रिगवेद आधी चारों वेदों की पूजा करके आधार शक्ती, अनंत, पृत्वी, योगपीट, पद्म तथा सूर्य, चंद्र और ब्रह्मात्मक अगनी इन तीनों के मंडलों का यजन करें तगनंतर द्वादसाक्षर मंत्र से आसन पर शिला के स्थापना करके पूजन करें फिर मूल मंत्र के विभाग करके एवं संपूर्ण मंत्र से क्रमपूर्वक पूजन करें फिर प्रणाओं से पूजन करने के पस्चात तीन मुद्राओं का प्रदर्शन करें इस प्रकार ये शालग्राम की प्रथम पूजा निश्कला कही जाती है पूर्ववत शोड शदल कमल से युक्त मंडल को अंकित करें उसमें शंक, चक्र, गदा और खटग इन आयूधों की तथा गुरुवादी की पहले की भांती पूजा करें पूर्व और उत्तर दिशाओं में क्रमशह, धनुष और बान की पूजा करें प्रणव मंत्र से आसन समर्पन करें और द्वादशाक्षर मंत्र से शिला का न्यास करना चाहिए अब तीसरे प्रकार की कनिश्ट पूजा का वर्णन करता हूँ सुनो अश्टदल कमल अंकित करके उस पर पहले कि समान गुरु आदी की पूजा करें फिर अठाक्षर मंत्र से आसन देकर उसी से शिला का न्यास करें